नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल नौकरी एग्जाम वाला में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बता दें आपको कि ये Pedagogy सीरीज चल रही है जिसका ये चौथा भाग है। This is the fourth part. आज की इस वीडियो में हम 10 महत्वपूर्ण वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सेलेक्ट कर रहे हैं जो निश्चित रूप से आगामी परीक्षाओं में आपको मददगार साबित होंगे। अगर पहली बार हमारी वीडियो को देख रहे हैं, चैनल पर आए हैं, तो सबसे पहले लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही घंटी के बटन को जरूर दबा दें जिससे आपको आने वाली हमारी ज्ञानवर्धक वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा और सबसे पहले हमारी वीडियोज़ को आप देख पाएंगे। साथ ही वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने मित्रों में शेयर करना ना भूलें और वीडियो कैसी लगी कमेंट ज़रूर करें। आपको ये वीडियो कितनी मददगार साबित होगी आने वाले EXAMS में ज़रूर लिख भेजें और कहाँ से आप वीडियो को देख रहे हैं ये भी लिख भेजें। दोस्तों चलते हैं आज के पहले प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न है, थॉर्नडाइक का सिद्धांत निम्न में से कौन सी श्रेणी में आता है? ऑप्शन एक संज्ञानात्मक सिद्धांत, नंबर दो व्यवहारात्मक सिद्धांत, नंबर तीन मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत, नंबर चार इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर दो, थॉर्नडाइक का जो सिद्धांत है वह व्यवहारात्मक सिद्धांत, बिहेवियरिज्म सिद्धांत के अंतर्गत आता है। व्यवहारात्मक सिद्धांत थॉर्नडाइक का जाने माने व्यवहारविद थे थॉर्नडाइक एक। उन्होंने सीखने की व्याख्या व्यवहारवादी सिद्धांतों के अनुकूल की थी। थॉर्नडाइक ने प्रयास एवं त्रुटि नाम का सीखने का सिद्धांत दिया था, जिसका उद्देश्य बिल्ली के ऊपर, यानी जिसका प्रयोग जो था उन्होंने थॉर्नडाइक ने बिल्ली के ऊपर किया था। ये भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ बन जाता है, थॉर्नडाइक ने अपने प्रयोग किस पर किए थे? तो उत्तर होगा बिल्ली पर। किस नाम का उन्होंने सिद्धांत दिया था थॉर्नडाइक ने? प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत दिया था। और उनके थॉर्नडाइक के प्रयास एवं त्रुटि के सिद्धांत को किस नाम से जाना जाता है? तो होगा उत्तर व्यवहारात्मक सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। प्रश्न नंबर दो, सीखने के वक्र किसके सूचक होते हैं? सीखने के वक्र किसके सूचक होते हैं? Learning curves indicate for which. Number एक, सीखने की मौलिकता के सूचक हैं। नंबर दो, सीखने की प्रवृत्ति के सूचक हैं, सीखने की प्रगति के सूचक हैं। नंबर तीन, सीखने के गत्यात्मक रूप या स्वरूप के सूचक हैं। नंबर चार, सीखने की रचनात्मकता के सूचक हैं। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर दो, सीखने के जो वक्र होते हैं, कर्व्स होते हैं, लर्निंग कर्व्स, वो सीखने की प्रगति के सूचक माने जाते हैं। अगला प्रश्न है, व्यक्ति व्यक्तित्व का सामाजिक अधिगम सिद्धांत किसने दिया था? व्यक्तित्व का सामाजिक अधिगम सिद्धांत किसने दिया था? ऑप्शन नंबर एक डॉक्टर लॉर्ड एम मिलर, ऑप्शन दो बंडूरा और वाल्टर ने, ऑप्शन तीन कार्ल रॉजर्स ने, ऑप्शन चार युंग ने। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर दो बंडूरा और वाल्टर ने व्यक्तित्व का सामाजिक सिद्धांत दिया था। बंडूरा और वाल्टर व्यक्तित्व का सामाजिक अधिगम सिद्धांत 1977 में दिया था। बंडूरा और वाल्टर ने व्यक्तित्व का सामाजिक सिद्धांत, सामाजिक अधिगम सिद्धांत 1977 में दिया गया था। अगला प्रश्न है, मिरर ड्राइंग परीक्षण निम्न में से किसके मापन हेतु प्रयुक्त होता है? मिरर ड्राइंग परीक्षण किसके मापन हेतु प्रयुक्त किया जाता है? ऑप्शन एक बुद्धि के लिए, ऑप्शन दो व्यक्तित्व के लिए, ऑप्शन तीन अधिगम के लिए, ऑप्शन चार नैतिकता के लिए। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन अधिगम को मापने के लिए मिरर ड्राइंग परीक्षण का उपयोग किया जाता है। मिरर ड्राइंग परीक्षण सीखने या अधिगम के मापन हेतु प्रयुक्त किया जाता है। अगला प्रश्न है, केंद्रीय प्रवृत्ति का एक माप है। केंद्रीय प्रवृत्ति का एक माप है। ऑप्शन एक माध्यिका, ऑप्शन दो प्रसार क्षेत्र, ऑप्शन तीन औसत विचलन, ऑप्शन चार मानक विचलन। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक माध्यिका जो होती है केंद्रीय प्रवृत्ति का एक माप है। माध्यिका जो होती है केंद्रीय प्रवृत्ति की एक सांख्यिकी विधि है जिसके द्वारा स्कोर के केंद्रीय प्रवृत्ति की माप की जाती है। इसके अंतर्गत माध्य यानी मीन, माध्यिक, मीडियन और बहुलक मोड आते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन शेष से भिन्न है? यानी दिए गए जो विकल्प में है वो कौन सा भिन्न है? ऑप्शन एक sixteen P F, option two T A T, three cloud picture test, four draw a man test. सही उत्तर है सिक्सटीन पी एफ टेस्ट जो है अन्य तीनों से भिन्न है। क्यों भिन्न है? सिक्सटीन पी एफ टेस्ट अन्य तीन विकल्प T A T cloud picture test, draw a man test, ये तीनों प्रक्षेपी तकनीकें हैं, जबकि सिक्सटीन पी एफ कैटल द्वारा निर्मित व्यक्तित्व परीक्षण टेस्ट है जो कि प्रक्षेपी श्रेणी में नहीं आता है। प्रश्न है अगला, विकासात्मक कार्य के प्रत्यय के प्रतिपादक कौन थे? ऑप्शन एक हैविघर्स्ट, ऑप्शन दो हॉलिंगवर्थ, ऑप्शन तीन जीन प्याजे, ऑप्शन चार हॉल। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक हैविंगहर्स्ट जो थे संग विकासात्मक कार्य के प्रत्यय के प्रतिपादक थे, यानी हैविंगहर्स्ट ने विकासात्मक कार्य के प्रत्यय का प्रतिपादन किया था। विकासात्मक कार्य प्रत्यय के प्रतिपादक अमेरिका की शिकागो यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर रॉबर्ट हैविघर्स्ट थे। अगला प्रश्न है, सृजनशीलता की पहचान हेतु किसने सृजनात्मक चिंतन परीक्षण का निर्माण किया था? किसने सृजनात्मक चिंतन परीक्षण का निर्माण किया था? ऑप्शन एक टॉरेंस, ऑप्शन दो मारीफील्ड, ऑप्शन तीन कॉल एंड ब्रूस, ऑप्शन चार कैंट। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक टॉरेंस ने सृजनशीलता की पहचान के लिए सृजनात्मक चिंतन परीक्षण का निर्माण किया था। टॉलरेंस यानी टॉरेंस जो थे वो सृजनात्मक चिंतन परीक्षण का निर्माण टॉरेंस द्वारा 1971 में किया गया था, जिसका अत्यधिक व्यापक प्रयोग किया जाता है। प्रश्न है, अधिगम के प्राथमिक नियमों में से एक है। दिए गए विकल्पों में से अधिगम के प्राथमिक नियमों में से कौन सा एक है? ऑप्शन एक प्रभाव का नियम, ऑप्शन दो अभिवृत्ति का नियम, ऑप्शन तीन समानता का नियम, ऑप्शन चार सहचारी अंतरण का नियम। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक प्रभाव का नियम जो होता है अधिगम के प्राथमिक नियमों में से एक है। प्रभाव का नियम जो है अधिगम के तीन प्राथमिक नियम जो थॉर्नडाइक द्वारा दिए गए थे, जिनमें तत्परता का नियम, प्रभाव का नियम और अभ्यास का नियम शामिल हैं। आज का अंतिम प्रश्न, प्रश्न निम्नलिखित में किसमें अन्वेषण के ऊर्ध्व उपागम का उपयोग किया जाता है? निम्न में यानी दिए गए विकल्पों में से किसमें अन्वेषण के ऊर्ध्व उपागम का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन नंबर एक प्रयोगीकरण, ऑप्शन दो केस अध्ययन, ऑप्शन तीन सर्वेक्षण, ऑप्शन चार अंतर्दर्शन। सही उत्तर है केस अध्ययन में अन्वेषण के ऊर्ध्व उपागम का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों ये आज की, आज के इस पाठ का अंतिम प्रश्न था। आशा करते हैं प्रश्न आपको आगामी परीक्षाओं में सफलता दिलाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। अगर वीडियो लगता है कि वास्तव में ज्ञानवर्धक है तो लाइक ज़रूर करें और साथ ही अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। अगर पहली बार आपने हमारा चैनल देखा है, वीडियो देखी है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर सेट कर दें। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।